तो अभी हमारी कैमरा सीरीज़ जो है वो बस 25,000 तक की आई है और अब हम बात करने वाले हैं 30,000 की। तो 30,000 के अंदर आने वाले ऐसे 3 स्मार्टफोन मैं आपको बताऊंगा जो आपको भाई कैमरा सेंट्रिक और मतलब एकदम फोकस रहने वाले हैं कैमरास के ऊपर। उनके अंदर तुम्हें परफॉर्मेंस भी काफ़ी पावरफुल मिल जाएगी और कैमरास तो भाई नेक्स्ट लेवल का काम करते हैं। तो ऐसे ही मैं 3 स्मार्टफोन आज की इस वीडियो में तुम्हें रिकमेंड करूँगा। हमने 2 दिन पहले भी एक वीडियो बनाई थी जिसके अंदर हमने बेस्ट 5 स्मार्टफोन्स बताए थे 30,000 के अंदर। वो सारे स्मार्टफोन्स भी कैमरा सेंटर थे, कुछ ऑलराउंडर थे और कुछ परफॉर्मेंस सेंट्रिक थे। लेकिन इस वीडियो में हम सिर्फ और सिर्फ कैमरा सेंट्रिक 3 ही स्मार्टफोन्स की बात करने वाले हैं जो एकदम ब्रांडेड कंपनी से हैं, हाई क्वालिटी की ब्रांड वैल्यू के साथ आते हैं और भाई आते हैं एक अच्छी खासी टॉप नॉच की स्पेसिफिकेशंस के साथ। बात करेंगे नंबर 3 से। हमेशा की तरह हम नंबर 5 पे स्टार्ट करते हैं, आज हम नंबर 3 से स्टार्ट करेंगे। नंबर 3 पर हमने रखा है सैमसंग की तरफ से सैमसंग गैलेक्सी S21 FE 2023 वाला मॉडल तुम कंसीडर करना अगर तुम्हें परफॉर्मेंस थोड़ी ज़्यादा चाहिए। अदरवाइज़ तुम यहाँ पर जो सिंपल हमारा S21 FE है आया था उसको भी कंसीडर कर सकते हैं, लेकिन उसमें तुम्हें परफॉर्मेंस जो है थोड़ी सी ऐसे देखने को मिल सकती है। तो यहाँ पर एंड्रॉयड 12 के साथ तुम्हें अगर तुम 2023 वाला लेते हो तो तुम्हें क्वालकॉम का स्नैपड्रैगन 888 प्रोसेसर देखने को मिलता है विद 8 GB की रैम। और अगर तुम सिंपल लेते हो F21 FE तो वहाँ पर तुम्हें सैमसंग का Exynos 2100 processor देखने को मिल जाएगा। वैसे तो दोनों प्रोसेसर मुझे काफ़ी सही लगते हैं, लेकिन फिर भी लोग जो है क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 888 को ज़्यादा कंसीडर करते हैं क्योंकि आपको पता ही है सैमसंग के होममेड प्रोसेसर्स का। बाकी डिस्प्ले की बात करूँ तो 6.4 इंचेस की डायनामिक AMOLED 2X की एक डिस्प्ले इन्होंने फ्रंट में दे रखी है जो फुल HD+ का सपोर्ट करती है। 120 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट है, गोरिल्ला ग्लास की प्रोटेक्शन देता है। कैमरा सेटअप की बात करूँ, काफ़ी तगड़ा कैमरा सेटअप सैमसंग ने इस स्मार्टफोन के अंदर दिया है। यहाँ पर तुम्हें 12 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा, 12 ही मेगापिक्सल का एक अल्ट्रा वाइड एंगल और एक 8 मेगापिक्सल का टेलीफोटो लेंस देखने को मिलेगा, जिसके अंदर तुम 30x का डिजिटल जूम और यहाँ पर तुम 3x का ऑप्टिकल जूम जो है वो कर सकते हो। बात करूँगा यहाँ पर इसकी अगर वीडियो रिकॉर्डिंग की तो यहाँ पर तुम्हें 4K तक की वीडियो रिकॉर्ड का ऑप्शन देखने को मिल जाता है 60 FPS के ऊपर। और फ्रंट में यहाँ पर 32 मेगापिक्सल का एक फ्रंट कैमरा जो दे रखा है वाइड एंगल लेंस, वहाँ से भी तुम 4K तक की वीडियो 30 FPS के ऊपर बना सकते हो बड़े ही ज़्यादा आराम से। लेकिन बैटरी में सैमसंग ने इस बार थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ करा है, तुम्हें बैटरी यहाँ पर 4500 mAh की देखने को मिलेगी जो 25 वाट की फ्लैश चार्जिंग के साथ आती है। ओवरऑल जो स्मार्टफोन है वो डस्ट रेजिस्टेंट, वाटर रेजिस्टेंस है, 128 GB की इंटरनल स्टोरेज है, नॉन एक्सपेंडेबल है। और अगर मैं बात करूँ इसके प्राइसिंग की तो करंटली इसका 8/128 वाला वेरिएंट तुम्हें 31,000 के आसपास देखने को मिलेगा, लेकिन प्राइस ड्रॉप और सेल्स या तुम कार्ड वगैरह यूज़ करते हो तो तुम्हें 30,000 के अंदर देखने को मिल जाता है। इसकी डिस्प्ले काफ़ी ज़्यादा स्टनिंग सी है, इसका डिज़ाइन काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल है, काफ़ी ज़्यादा स्टाइलिश सा है। इसकी सेल्फी और मेन कैमरास काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं और इसकी UI काफ़ी ज़्यादा क्लीन यूज़र इंटरफेस देती है। कौन सी बात करूँ तो काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसिव सा स्मार्टफोन है और इसके अंदर अभी तक का इतना ज़्यादा फास्टेस्ट फ़ोन तो है नहीं ये। वायर्ड चार्जिंग जो है काफ़ी स्लो है इसकी, वायरलेस चार्जिंग भी देता ही है वो भी नहीं है। और यहाँ पर हेडफोन्स जैक भी तुम्हें देखने को नहीं मिलने वाले हैं। ओवरऑल तुम इसके 2023 वाले वेरिएंट के साथ जाओगे तो वो ज़्यादा एफिशिएंट है इस एज़ कम्पेयर टू इस Normal version. बात करेंगे नंबर सेकंड के स्मार्टफोन की। नंबर सेकंड पर हमने रखा है वीवो की तरफ से Vivo V29। और आप सब जानते हो कि वीवो जो है एक मतलब कि कैमरास के मामले में कितना तगड़ा काम करती है अपने स्मार्टफोन्स के अंदर, कि कैमरा सेंट्रिक स्मार्टफोन से बनाती है कंपनी। तो यहाँ पर इन्होंने Vivo V29 में भी कुछ धमाल करके रखा है। एंड्रॉयड 13 के साथ क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 778G का प्रोसेसर, 8 GB की तक की रैम और डिस्प्ले की बात करूँ तो 6.78 इंचज़ की AMOLED display है जो 120 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट देती है। यूँ तो रियर कैमरा की बात करूँ तो ट्रिपल कैमरा सेटअप है, 50 मेगापिक्सल का वाइड एंगल है, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड है, 2 मेगापिक्सल का डेप्थ कैमरा है। यहाँ पर तुम्हें LED flash के साथ साथ ऑरा लाइट देखने को मिलेगी और 4K तक की तुम वीडियो यहाँ पर रिकॉर्ड कर सकते हो बड़ी आसानी से। 50 मेगापिक्सल का वाइड एंगल लेंस है, 4K तक की वीडियो तुम फ्रंट से भी रिकॉर्ड कर सकते हो और 4600 mAh की बैटरी दे रखी है और जिसे चार्ज करता है 80 वाट की फ्लैश चार्जिंग। बैटरी में कॉम्प्रोमाइज़ करा है लेकिन चार्जर ने उसे पूरा कर दिया है। इसके अंदर तुम्हें IP की रेटिंग देखने को नहीं मिलने वाली है। 128 GB की इंटरनल स्टोरेज है, एक्सपेंडेबल तो नहीं है। और अमेजोन पे इसके 8 और 128 GB वाले वेरिएंट की प्राइसिंग जो है वो 30,900 रुपये है करंटली और 1500 रुपये का इंस्टेंट डिस्काउंट मिलेगा अगर तुम HDFC का बैंक डेबिट कार्ड यूज़ करते हो उसे परचेज करने के लिए। इसका डिज़ाइन काफ़ी ज़्यादा तगड़ा है, डिस्प्ले काफ़ी अच्छी है, बैटरी लाइफ तो नेक्स्ट लेवल की देता है। कैमरा जो डे लाइट में काम करते हैं भाई वो एकदम से आउटस्टैंडिंग है। और स्टीरियो स्पीकर्स तुम्हें यहाँ देखने को तो नहीं मिलने वाले हैं, ब्लॉटवेयर्स काफ़ी ज़्यादा आते हैं इसके अंदर और परफॉर्मेंस थोड़ी सी और अच्छी हो सकती थी, लेकिन इस प्राइस पॉइंट के हिसाब से वीवो ने इसके कैमराज में काफ़ी तगड़ा काम करा है और स्मार्टफोन में तुम्हें हर एक फीचर देखने को मिल जाएगा, कहीं कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है। बात करेंगे नंबर 1 के स्मार्टफोन की। नंबर 1 पर हमने रखा है ओप्पो की तरफ से ओप्पो रेनो 11। देखो ओप्पो का ये स्मार्टफोन जो है नंबर 1 पर इसलिए है क्योंकि ये एक ऑलराउंडर स्मार्टफोन है, इसके अंदर तुम्हें सब कुछ देखने को मिलेगा। इसके अंदर तुम्हें एंड्रॉइड 14 के साथ MediaTek Dimensity 7050 है, 8 GB की रैम है, 6.7 इंचेस की एक फ्लेक्सिबल AMOLED display है, फुल HD+ का सपोर्ट करती है, 120 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट है, AGC की ड्रैगन टेल प्रोटेक्शन है। और कैमरा सेटअप की बात करूं तो इन्हें 50 मेगापिक्सल का वाइड एंगल, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, 32 मेगापिक्सल का एक टेलीफोटो लेंस दे रखा है जो 20x का डिजिटल जूम देता है और 2x का ऑप्टिकल कैमरा इसके जूम, मतलब वही जो इसका 20x का डिजिटल जूम है वही 2x का ऑप्टिकल जूम। 4K तक की वीडियो तुम बना सकते हो 30 FPS के ऊपर। और फ्रंट की बात करो तो 32 मेगापिक्सल का वाइड एंगल लेंस है जहां पर तुम 4K तक की वीडियो 30 FPS के ऊपर बना सकते हो। अब यहाँ पर देखो अगर तुम बैटरी की मैं बात करूँ तो बैटरी में ओप्पो ने कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करा, इन्होंने दे रखी है पूरे 5000 mAh की बैटरी, 67 वाट की सुपर BOC charging के साथ। इस यहाँ पर तुम्हें IP rating तो नहीं है लेकिन 128 GB की इंटरनल स्टोरेज है जिसे तुम 2 TB तक बढ़ा सकते हो अगर तुम SD card वगैरह यूज़ करते हो तो। इसके 8 128 GB वाले की जो प्राइसिंग है वो करंटली अमेजोन के ऊपर 28,830 रुपये है और 750 रुपये का इंस्टेंट फ्लैट डिस्काउंट दे रहा है अगर तुम HDFC bank का डेबिट कार्ड यूज़ करते हो। बाकी इसके दूसरे वेरिएंट्स भी आते हैं 8 256, वो तुम्हें 31,000 के आसपास देखने को मिल जाएगा। ये स्मार्टफोन, इसकी डिस्प्ले काफ़ी तगड़ी है, डिज़ाइन काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव सा है इसका, डे लाइट में कैमरा परफॉर्मेंस काफ़ी तगड़ी आती है, बैटरी लाइफ और फास्ट चार्जिंग ज़बरदस्त दे रखी है, परफॉर्मेंस काफ़ी डिसेंट सी है। लेकिन यहाँ पर तुम्हें थोड़ा सा एक जो सॉफ्टवेयर है वहाँ पर तुम्हें काफ़ी ज़्यादा बग्स देखने को मिलेंगे, ब्लॉटवेयर काफ़ी ज़्यादा है और लो लाइट में कई बार कैमरा परफॉर्मेंस काफ़ी ज़्यादा एवरेज आ जाती है। बाकी ओवरऑल ये स्मार्टफोन एक बेस्ट स्मार्टफोन है अगर तुम लोग ढूंढ रहे हो कोई सा भी एक best smartphone under 30,000 for camera blogging जो तुम करना चाहो कर सकते हो, 4K तक में कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो बस यार आज के लिए बस इतना ही। मैं यही तीन स्मार्टफोन तुम्हें बताना चाहता हूँ। मैं तुम्हें मिलूंगा अब नेक्स्ट वीडियो में। नए हो चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब करो। तब तक के लिए वंदे मातरम और जय हिंद।